Hi friends, myself doctor Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक Homeopathic मेडिसिन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है रूटा। मैं आपको बताऊँगी कि इसका स्फेयर ऑफ एक्शन क्या है और क्लिनिकली आप कौन-कौन सी कंडीशन में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं और कौन से डोज में आपको इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आखिर रूटा मेडिसिन को किन कंडीशंस में यूज़ किया जाता है। रूटा मेडिसिन ज़्यादातर बोन्स या फिर मसल से रिलेटेड बीमारियों के लिए यूज़ की जाती है। इसका रूमेटिक कंप्लेंट्स में बहुत ही अच्छा यूज़ है। रूटा मेडिसिन arthritis या फिर रूमेटिक पेन जैसी कंप्लेंट्स के लिए यूज़ की जाती है। रूटा मेडिसिन पेन को रिलीव करती है। अगर किसी पर्सन को मसल्स या फिर बोन्स में कोई चोट लगी है, कोई स्ट्रेनिंग या फिर कोई Sprain हो चुका है तो उसके लिए आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। रूटा मेडिसिन रूमेटॉइड arthritis जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ किया जाता है। ये एक कंडीशन है जिसमें पर्सन का जो आर ए फैक्टर है वो पॉजिटिव आता है, उनको इन्फ्लामेशन होने लग जाती है बोन्स में। इसके साथ ही साथ ऐसे पर्सन को मॉर्निंग स्टिफनेस की कंप्लेन होती है, उन्हें बोन्स में नॉड्यूल फॉर्म होने लग जाते हैं और उनके जो मोशन है वो लिमिटेड होने लग जाते हैं। इसके अलावा रूटा मेडिसिन उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है जिन्हें कोई ब्रूइशिंग हो चुका है या फिर कोई टेंडन ब्रेक हो चुका है। कहीं पे भी अगर कोई टेयर हो चुका है, मस्कुलर टेयर है, तो वहाँ पे आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। रूटा मेडिसिन एक पेन किलर की तरह भी यूज़ की जा सकती है। अगर आपको मस्कुलर पेन हो रहा है, बोन्स या फिर Joint में कोई कंप्लेन है, दर्द हो रहा है, तो वहाँ पे आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी पर्सन को कोई injury हुई है, कोई ब्रूइशिंग हो चुकी है, कोई चोट लगी थी जिसके वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा मसल्स में दर्द हो रहा है या फिर उन्हें हड्डियों में दर्द हो रहा है, तो उस कंप्लेन के लिए भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। रूटा मेडिसिन हीलिंग के प्रोसेस को इंक्रीज़ कर देता है और जो पेन है उसे कम करने में हेल्प करता है। इसके अलावा अगर किसी पर्सन को स्प्रेनिंग हो चुकी है, एंकल में, नी में या फीट में हो चुकी है, इसके अलावा किसी पर्सन को लोअर बैक एरिया में स्प्रेनिंग हो चुकी है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। रूटा मेडिसिन साइटिका जैसी कंप्लेन के लिए भी यूज़ की जाती है। अगर किसी पर्सन की जो साइटिक नर्व है वो कॉम्प्रेस हो चुकी है, उन्हें काफ़ी सारे सिम्टम्स आते हैं जैसे कि उन्हें नमनेस होता है, उन्हें बहुत ज़्यादा पैरों में दर्द हो रहा है, उन्हें झंझनाहट जैसा फील होता है, तो ऐसी कंप्लेंट्स के लिए आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। रूटा मेडिसिन आइज़ के लिए भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल मेडिसिन है। अगर किसी पर्सन को आई मसल्स में स्ट्रेनिंग हो रही है, ओवर यूज़ अगर आप करते हैं इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का, जैसे आप बहुत ज़्यादा लैपटॉप का यूज़ करते हैं या फ़ोन का यूज़ करते हैं, कंटिन्यूस आप यूज़ कर रहे हैं, उसके बाद अगर आपको आइज़ में इचिंग हो रही है, स्प्रेनिंग हो रही है, स्ट्रेनिंग फील होती है, तो उसके लिए आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं।
रूटा मेडिसिन उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल मेडिसिन है जिन्हें arthritis हो चुका है। जैसे कि जब पर्सन की एज एडवांस होती है तो उन्हें बोन से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होती है। तो अगर किसी पर्सन को हड्डियों में दर्द हो रहा है, उनके बोन्स में अगर कैल्शियम का डिपोजिशन नहीं हो रहा है, कैल्शियम की कमी हो रही है, तो ऐसे लोग इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। रूटा मेडिसिन बच्चों के लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। बच्चों को अगर कोई फ्रैक्चर हो जाता है और उसकी हीलिंग जल्दी से जल्दी करनी है तो उसके लिए आप रूटा मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। रूटा मेडिसिन फीमेल्स के लिए काफ़ी यूज़फुल मेडिसिन है। अगर किसी फीमेल को मेनोपॉजल एज में बहुत ज़्यादा कमर में दर्द होता है तो तो ऐसी फीमेल इस मेडिसिन का यूज़ कर सकती है। फीमेल की जब एज एडवांस होती है 45-50 ईयर के बाद जब उन्हें मेनोपॉज, जब फीमेल के मेंसेस बंद हो जाते हैं, जब वो मेनोपॉजल एज में चली जाती है तो उन्हें बोन से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होती है। उनके बोन्स में दर्द होने लग जाता है और ईजीली उन्हें फ्रैक्चर होने लग जाते हैं। तो बोन से रिलेटेड कंप्लेंट्स के लिए बोन्स में अगर दर्द हो रहा है, मस्कुलर पेन है या फिर ईजीली फ्रैक्चर हो रहे हैं तो उसको कम करने के लिए रूटा मेडिसिन को यूज़ किया जाता है। अब मैं आपको इसका डोज बता देती हूँ कि आखिर आप कौन-कौन से डोज में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। रूटा आप 30 पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस मेडिसिन को 30 पोटेंसी में यूज़ करते हैं तो आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर इस मेडिसिन को यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था रूटा मेडिसिन। मैंने आपको बताया कि आप क्लिनिकली कौन-कौन सी कंडीशन में इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं और कौन से डोज में आपको इस मेडिसिन को यूज़ करना चाहिए। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.